So friends finally Lok Sabha elections की डेट्स जो हैं वो आउट हो चुकी हैं। एंड uh, अभी आप सभी लोगों के मन में एक ही डाउट चल रही होगी क्या हमारे एग्जाम जो हैं वो आगे पीछे शिफ्ट होंगे? CUET का एग्जाम हो गया जेई का हो गया नीट का एग्जाम हो गया जिनको एनटीए कंडक्ट करता है। सो don't worry इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं। एंड ये वीडियो आप तक पहुंच रही है DUbuddy के जरिए जो सिर्फ और सिर्फ एक यूट्यूब चैनल नहीं है। DUbuddy एक फुल फ्लेज स्टार्टअप है। एंड uh, हम जो है supported and incubated by Delhi University CIC cluster innovation centre की तरफ से हमें सहायता प्राप्त है। एंड हमारी तरफ से जो भी इंफॉर्मेशन आप तक आएगी वो 100% रिलायबल एंड आप लोगों को समझ में आने वाली लेकर के हम लोग आएंगे। हमारा ऐप भी अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप लोग डाउनलोड कर सकते हो 100% ऑथेंटिक अपडेट्स के लिए। सो, देखिए यार आ, सबसे पहले आप एनटीए के कैलेंडर को समझने की हम लोग कोशिश करते हैं। तो पहला जेई का एग्जाम जो है वो हो चुका है 24 जनवरी से 1 फरवरी के बीच में। आ, दूसरा जेई का एग्जाम अभी जस्ट स्टार्ट होने वाला है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से एंड 15 अप्रैल तक। 5 मई को नीट का पेपर है, 15 से 31 मई में प्रपोज्ड है कि आपका CUET यूजी का पेपर हो। एंड CUET पीजी का पेपर अभी चल रहा है, ये हो जाएगा अभी इलेक्शन डेट से पहले ही। एंड उसके बाद यूजीसी नेट का पेपर आपको देखने को मिलेगा। अभी एक बार वापस आके ये देखें कि कौन सा कौन सा एग्जाम जो है वो हिट हुआ है। उससे पहले आप ये देखिए कि इलेक्शन की डेट्स क्या निकल के आई हैं। 19 अप्रैल, 26 अप्रैल, 7 मई, 13 मई, 20 मई, 25 मई, 1 जून। 1 2 3 4 5 6 7, मतलब टोटल 7 शिफ्ट में या फिर 7 चरणों में जो है लोकसभा इलेक्शन होने वाले हैं और 4 जून को जो है वो आपकी काउंटिंग होगी। अब ये देखो यार आ, होता क्या है ना कि जब भी इलेक्शंस होते हैं तो उनके अंदर लोकल पुलिस हो गई या फिर टीचर्स हो गए जो गवर्नमेंट स्कूल्स के होते हैं, जो कि मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स में भी जो है उनकी ड्यूटी लगती है। लोकल ऑफिशियल्स हो गए, जैसे आपकी आ, अगर ऑफलाइन पेपर हो रहा है तो आपकी आ, जो क्वेश्चन पेपर डिवाइड करने के लिए या फिर मेन सेंटर से पहुंचता है तो उनमें टीचर्स की ड्यूटी लगती है, पुलिस वालों की ड्यूटी लगती है। ये सारी चीज़ें ऑफलाइन एग्जाम्स में यूज़ होती हैं, ऑनलाइन में इतनी नहीं होती लेकिन ऑफलाइन में बहुत होती हैं। जिस स्कूल में आपका एग्जाम होता है वो आपका इलेक्शन के टाइम पे भी वोटिंग भी वहीं होती है और आपका एग्जाम भी वहीं हो रहा होता है, समझ रहे हो आप। लेट्स से कि एक गवर्नमेंट स्कूल है तो वहीं पे आपका इलेक्शन होगा, एग्जाम भी uh, वहीं पे होगा। सो, इन सारी चीज़ों का ना एक स्ट्रेन आ जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा ये लोग बिजी हो जाते हैं, भले ही ह्यूमन पावर को देख लो या इंफ्रास्ट्रक्चर को देख लो। सो, इसी के कारण आपको डेट्स में चेंज देखने को मिलता है जब भी इलेक्शन होते हैं या फिर इलेक्शन और एग्जाम की डेट जो है वो क्लैश करती हैं तब। अब अपन इसी के बेसिस पे समझने की कोशिश करते हैं। देखो 1 अप्रैल से 15 अप्रैल तक आपका जेईई मेन का एग्जाम होने वाला है एंड 19 अप्रैल से आपके इलेक्शंस जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। सो I don't think कि बहुत ज़्यादा चेंज इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। मे बी सेम डेट तक कंडक्ट हो जाए, क्योंकि एक तो ये ऑनलाइन मोड में होने वाला है एंड दूसरी चीज़ क्या है, ये पहले ही हो जाएगा।
इलेक्शन स्टार्ट होने से पहले हो जाएगा। नीट नीट का जो पेपर है पाँच मई को, सात मई को जो है आपका थर्ड शिफ्ट जो है इलेक्शंस की वो होने वाली है। एंड ये पेपर जो है वो ऑफलाइन पेपर होता है, मतलब सरकारी स्कूल्स में ही बहुत ज़्यादा जो है ये कंडक्ट होता है, सेंटर आते हैं बच्चों के, प्राइवेट में भी आते होंगे। तो लेकिन जो आपका वही मशीनरी यूज़ होनी है, पुलिस वाले हो गए जो एग्ज़ाम्स में फ्लाइंग आती है, या फिर जो आपके टीचर्स हो गए जिनकी ड्यूटी लगती है, उनमें से बहुत ज़्यादा लोगों की ड्यूटी इलेक्शंस में भी लगी होंगी। तो मे भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि नीट का पेपर जो है पोस्टपोन हो जाए, या फिर प्रीपोन तो मुझे नहीं लगता कि होने वाला है, पोस्टपोन ही होगा। सेकंड, अगर हम CUET UG की बात करें, CUET के एग्ज़ाम की पंद्रह मई से इकतीस मई के बीच में है। ये एग्ज़ाम सबसे ज़्यादा हिट होने वाला है, क्योंकि देखो तेरह मई को एक है इलेक्शन, तेरह मई को है, बीस को है, पच्चीस को है और एक जून को है। तो भाई देखो आप पंद्रह मई को स्टार्ट होना है तो तेरह मई को अगर इलेक्शन हो रहा है तो वो बूथ ऑलरेडी ऑक्यूपाइड होंगे, यूज होंगे स्कूल्स वगैरह, तो पंद्रह मई को स्टार्टिंग ही मुझे लगता है ये हिट होगी या इम्पैक्ट होगी। पंद्रह मई से I don't think कि स्टार्ट हो पाएंगे पेपर। उसके बाद ये डेट्स बिल्कुल बीच में आ रही हैं, बीस और पच्चीस, बीस और पच्चीस बिल्कुल बीच में आ रही हैं। उसके बाद एक जून का पेपर है, एक जून का इलेक्शन है फिर से, एंड लास्ट आपकी इकतीस मई है, मतलब नेक्स्ट डे जस्ट इलेक्शंस हैं। तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एंड मोस्टली पोस्टपोन ही आपके एग्ज़ाम होंगे। लास्ट ईयर में क्या हुआ था कि जैसे कुछ एग्ज़ाम बीच बीच में करवा दिए, जैसे जैसे सेंटर मिलते गए, बाकी एग्ज़ाम बाद में करवा दिए, तो वैसा भी हो सकता है कि कुछ एक आधे एग्ज़ाम जो आपके ऑनलाइन करवाने हैं वो वाले करवा दिए। ऑफलाइन भी इस बार CUET होने वाला है, क्योंकि एनटीए ने ये बोला है कि डेढ़ लाख से बच्चे ज़्यादा बच्चे जिस भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनका हम ऑफलाइन करवाएंगे। तो हो सकता है कि ऑफलाइन वाले लोग बाद में करवाएं, ऑनलाइन वाले बीच बीच में करवा लें, या फिर दोनों को ही बाद में शिफ्ट कर दें। अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आनी बाकी है, लेकिन ये एग्ज़ाम सबसे ज़्यादा हिट होना है। एंड uh, इसके अंदर uh, जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, लास्ट ईयर भी बहुत ज़्यादा शिफ्ट्स में एग्ज़ाम हुआ था। इंग्लिश की बात करूँ तो पचपन से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ था, इकोनॉमिक्स का पेपर बीस पच्चीस से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ था, हिस्ट्री का पेपर बीस पच्चीस से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ था। इन सारे पेपर्स को आप लोग जाके अगर चेक करना चाहते हो कैसे क्वेश्चन आए थे, तो वो भी आप DUbuddy ऐप पे कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाओ, अटेम्प्ट करो। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है वो आपके रिपीट ही होते हैं, ठीक है। तो लास्ट ईयर भी ऐसा ही CUET के एग्ज़ाम के साथ हुआ था, इस बार भी ऐसा हो सकता है कि बीच में एक आधा करा दिया, बाकी बाद में करा दिए। एंड uh, ये एग्ज़ाम जो है वो ऑलरेडी हो जाएगा पहले ही। यूजीसी नेट का पेपर I don't think कि बहुत ज़्यादा हिट होने वाला है, uh, थोड़े बहुत डेट्स में आपको आगे पीछे देखने को मिल सकता है, क्योंकि मान लो ये एग्ज़ाम्स की डेट कहीं एनटीए को है कि जल्दी कराना है तो इसको थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये अभी तक का अपडेट था आपकी इलेक्शन डेट्स को लेकर के और आपके एनटीए के कैलेंडर को लेकर के। हमने समझा कि क्या-क्या जो है आप लोगों को दिक्कतें अभी देखने को मिल सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो यार प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और DUbuddy को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपकी हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपका CUET से रिलेटेड इसी चैनल पे आपको मिलने वाला है। कमेंट करो, सॉल्यूशन पाओ, हमारी टीम 24 घंटे के अंदर आपकी हर एक क्वेरी का आंसर देने वाले। Thank you, bye bye.